किससे किसकी रक्षा होती है? आइए जानते हैं चाणक्य के इस श्लोक से। वित्तेन रक्षते धर्मो, विद्या योगेन रक्षते, मृदुना रक्षते भूपः सती स्त्रिया रक्षते गृहम। अर्थात धन द्वारा धर्म की, यम नियम योग आदि के द्वारा विद्या की, कोमलता, मृदुलता से राजा की और सती साध्वी शील गुण संपन्न स्त्री से गृह की रक्षा होती है। आचार्य चाणक्य कहते हैं कि धन से धर्म की रक्षा होती है। धन के बिना कोई भी धार्मिक अनुष्ठान पूरा नहीं हो पाता। धनहीन धर्म की रक्षा करने में समर्थ नहीं होता। व्यवस्थाओं के चलते उसे कुछ ऐसे कार्य भी करने पड़ जाते हैं जो धर्म के विरुद्ध होते हैं। इसलिए धर्म की रक्षा के लिए धन अनिवार्य है। योग अर्थात कर्म विधान में कौशलता। कोई व्यक्ति चाहे वह कितना भी विद्वान क्यों न हो, यदि वह व्यवहार कुशल नहीं है तो उसकी विद्या व्यर्थ है। योग में यम नियम आदि आते हैं, जिनका सीधा संबंध व्यक्ति के आचरण से है। जिसके पास अच्छा आचरण नहीं, उसकी विद्या भी शीघ्र ही नष्ट हो जाती है। मृदुलता से राजा की रक्षा होती है। यदि राजा अन्यायी, कठोर और अहंकारी है तो एक न एक दिन उसका नाश निश्चित है। उसके बहुत शत्रु होते हैं, जो समय पड़ते ही उसका अहित करने की ताक में रहते हैं। और चूँकि ऐसे दुष्ट राजा के हितैषी बहुत कम होते हैं, इसलिए उसके शत्रुओं को उचित अवसर प्राप्त हो जाता है और इस प्रकार वह राजा नष्ट हो जाता है। इसी प्रकार घर की रक्षा स्त्री के सतीत्व पर निर्भर है। जिस घर में पवित्रता, नेक आचरण वाली सुघड़ नारी निवास करती है, उस घर की रक्षा स्वयं देवता करते हैं। सज्जनों, यदि आपको चाणक्य की इस नीति से थोड़ी सी भी सीख मिली हो तो ऐसे ही और भी चाणक्य नीति सुनने के लिए कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब करें और इस नीति को लाइक, शेयर और कमेंट करने की कृपा करें। धन्यवाद।